आगे हैं मेरिकन पार्क के बिल्डिंग के मिडल वाले फ्लोर तक और इस बिल्डिंग को और ज्यादा पास से मैं आपको दिखाना चाहता हूं यह नामबा और ओसाका के फेमस ओफिस एरियाज के अंदर आता है और हम बात कर रहे थे foreigners के international jobs के बारे में जो कि Japan के अंदर आके काफी काफी easy हो जाता है अगर आपके पास long term visa है तो आपके लिए job लेना बहुत बहुत easy है अगर long term visa नहीं है तो आप इंडिया से भी job ले सकते हैं या फिर सबसे जो आसान सबसे सस्ता तरीका और cost को भी recover करने वाला तरीका जो कि मैं हमेशा बताता हूं होता है student visa जिसमें आप आरुबाइतों करके अपनी cost को recover कर सकते हैं और student visa एक साल के बाद आप उसको एक साल और extend करवा सकते हैं और उसके बाद कुछ students ऐसे भी है जो दो साल तीन साल extend कराके रहते हैं साथ-साथ अपनी cost recover करके उसी cost से school fees पे करते रहते हैं और eventually वो एक ऐसी जॉब लेते हैं जो कि IT field या फिर management field के अंदर होती है जिसमें जैसे कि मैंने पहले वीडियो में भी बताया था चालिस मान या 35 मान से उनकी स्टार्टिंग होती है और वो 45 मान पचास मान तक भी ले रहे हैं मेरे ही ऐसे students हैं जो इस ताइम पचास मान तक यानि की पांच लाख यन एक महिने का अर्ण कर रहे हैं जो कि अगर हम cost of living निकाल के 15 मान उसके अंदर से माइनस कर दे 15-20 मान यानि की लगभग दो लाख रुपाए पर मन सेविंग और ये थी अच्छी अच्छी बात है अब मैं इसके कुछ आपको मुश्किल पॉइंट्स बताना चाहता हूं जैसे कि आप देखने है जपान एक एकदम साफ सुथरी developed country है तो सबसे बड़ी सबसे मुश्किल चीज ख जाना इन चीज़ों के लिए इसलिए मैं बार-बार स्टेडी वीजा के लिए रिकमेंट करता हूं क्योंकि जैपनिस कंपीज भी चीज जानती है के एशियंस जहें वह चाहे कोतोबा लैंगविज जानते हो लेकिन उनको वर कल्चर में ढलना थोड़ा सा मुश्किल होता है और स्टेडी वीजा पर अगर एक साल स्टेडी कर लिए तो वर कल्चर भी कुछ हद तक या काफी हद तक उनको आगया है तो उनका जॉब लेना काफी-काफी आसान हो जाता है अब मैं आपको बताता हूं कि जॉब किस तरह होती हैं मेंली मैनेजमेंट जॉब्स होती है इसलिए वो जॉब्स लेना इजी हो तो उनमें पैसा भी आप ज्यादा कमा सकते हैं एक साल या दो साल काम करने के बाद चाहे उसी कंपनी में चाहे किसी दूसरी कंपनी को चेंज करने वाद फिल हल वो तो बात की बात है अभी हम बापेस आते हैं स्टडी वीजा पर स्टडी काफी काफी आजाती है जो कि स्कूल में पढ़ने से भी जादा होती है जिसको डेली काईवा निची जो काईवा डेली कांपिशन कहते हैं इसको जपैन आकर ही एक्सपरियंस किया जा सकता है इससे आप अपने बहुत सारे जैपनीस फ्रेंड्स बना सकते हैं जो कि आपको करते हैं यहां पर इंफक्ट एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनस तक स्टार्ट करने का प्लान कर रहे हैं वो अपना एक ग्रूप बनाके खुब की अपनी कंपनी लांच करने को इस तरह के ब्राइट फूचर के लिए जपान के स्टेडी विजा को यूशिग ऑल्वेस प इंप्लिमेंट करते हैं जैसे 6 months, 1 year, 1 and a half year, 2 years, usually admission process होता है, admission duration होती है और इसमें October intake, July intake और January intake जो है, sorry, April intake जो है, वो सबसे ज़्यादा फेमास है, कुछ-खुल January intake भी लेते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो कमन है वो है April और October intake, तो April intake के लिए अगर process स्टार्ट होता है, वो हो जाता है, November या December के अंदर, और October intake के लिए March या April के अंदर स्टार्ट हो जाता है, इसमें जो initial cost होती है, वो आपको थोड़ी से लगानी बढ़ती है, around, कह सकते, Indian currency के अंदर, around 5 lakhs, 6 lakhs आपको लगाना बढ़ता है, 1 year के लिए, लेकिन ये cost recover करने के साथ साथ, आप saving भ कहा जाता है, कि Japanese language, इंडिया के अंदर सीखने में, जो एक साल में आप सीखेंगे, वो एक महीने में जैपैन में आप सीख सकते हैं, क्यों क्योंकि, जैपैन में, आपको A to Z, सुभा से लेकर रात तक, Japanese language में ही बात करना वड़ता है, अगर आप लिफ्ट में घुसेंगे, तो आवाज आएगी, दो आगाशी मारी मास, अगर स्टेशन पर जाएगे, तो आवाज आएगी, देंशागा मारी मास, गोचु इकोदासाई, अगर किसी Japanese से मिलेंगे, तो बात ही इसे से करेंगे, कि योर्ष को निगाशी मास, या फिर हिसाशी बुरी दिसने होगें की द चीजने होती है, वो सब Japanese Language में ही होती है, जैसे कि मैंने अपने दूसरे वीडियो में आपको देंकी से ही, देंकी असान में आपको अलग अलग चीजने दिखाई थी, तो वहाँ पर भी Japanese Language में ही उन चीजने के explanation हो दिए, स्टार्टिंग में आपको ऐसा लगेगा थी काफी अद्वांस लेंगविज है, इसके लिए तो N2 N1 तक मुझे पढ़ना पड़ेगा, लेकिन नहीं, JLPT का उतना लेने देना नहीं होता, JLPT is all about kanji और dokkai, yomi kata वगारा होता है, जो मैं अपने बाकी वीडियो में दिखाया है, में जो काईवा या फिर किकु रेंशू की बहुत बहुत इंपोर्टेंट मानी जाती है, बहुत बहुत इसका सिग्निफिटेंस होता है, क्योंकि इंट्रिवू में जो भी कुश्चन पूछा जाए उस चीज को स्पॉन्टेनिसली आंसर कर पाना, ये जेपैन में रहके काफी काफी तेज और काफी जल्ली हो जाता है क्योंकि जाता है, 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 क्योंकि जात